So hey guys, welcome back to our TechDot. दोस्तों, आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे थे कि भाई Realme C2 का हम बूट लोडर कैसे अनलॉक करें। सो, एक डेडिकेटेड वीडियो Realme C2 का बूट लोडर अनलॉक करने की। सो, वीडियो को पूरा आप लोगों ने ध्यान से देखना है और पूरे स्टेप टू स्टेप जो मैंने आपको बताए हैं उन्हीं स्टेप्स को फॉलो करना है, जिससे कि आपके डिवाइस का बूट लोडर अनलॉक हो जाए और आप कोई भी कस्टम रोम, कस्टम रिकवरी अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर पाए। बट बूट लोडर अनलॉक करने से पहले आप लोगों को बता दूं, इससे आपके डिवाइस की वारंटी अवॉइड हो जाएगी। आपका मोबाइल फ़ोन में जो भी डाटा होगा पूरा का पूरा वाइप हो जाएगा, यानी कि डिलीट हो जाएगा। फिर बाद में मत बोलना भाई आपने बताया नहीं, हमने अनलॉक किया और हमारा पूरा का पूरा डाटा डिलीट हो गया। अगर आप बूटलोडर अनलॉक करना चाहते हो तो बैकअप बना लेना अपने पर्सनल डाटा का, यानी कि जो मोबाइल फ़ोन में आपका डाटा होगा उसका। और स्टेप्स मैंने पूरे आपको इस वीडियो में आगे बताए हैं, तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक पूरा ध्यान से देखना।
So finally guys, Realme C2 का बूटलोडर अनलॉक करने के स्टेप्स बताने से पहले आप लोगों को बता दूं, आपके पास एक पीसी होना चाहिए और Realme C2 devices होना चाहिए और आपके पास एक यूएसबी जो आपकी केबल आती है वो होनी चाहिए। साथ में जो लिंक्स मैंने फाइल्स के डिस्क्रिप्शन में दी हैं, जाकर के उनको डाउनलोड कर लेना। अब आप लोगों को जो मैंने प्लेटफॉर्म टूल्स का फोल्डर दिया है उसको अपने पीसी में इंस्टॉल करना है और ड्राइवर्स को अपने पीसी में इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन की C2 की सेटिंग्स में जाना है, फिर अबाउट फ़ोन में जाना है, फिर आपको वर्जन के ऊपर सेवन टाइम टैप करना है, जिससे कि आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाए। अब डेवलपर ऑप्शन ऑन होने के बाद आपको बैक आना है, एडिशनल सेटिंग में जाइए और वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डेवलपर ऑप्शन, उसको ओपन कीजिए और उसके अंदर आपको मिलेगा यूएसबी डिबगिंग का, उसको आप लोगों को ऑन कर देना है। और ऑन करने के बाद आपको उसके ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा OEM अनलॉकिंग का, इसको भी आप लोगों ने ऑन कर देना है और अपने Realme C2 को अपने मोबाइल फ़ोन के साथ कनेक्ट कर देना है। कनेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपको जो Realme के Plateform zip है Realme C2 की, उसको इंस्टॉल करना है। और इंस्टॉल करने के बाद आपको प्लेटफॉर्म टूल्स का जो फोल्डर बनेगा उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको राइट क्लिक और शिफ्ट का बटन एक साथ प्रेस करना है, जिससे कि आपकी कमांड प्रमोट यानी कि आपकी जो भी कोडिंग की प्रमोट होती है वो ऑन हो जाए। ऑन होने के बाद आपको सबसे पहले टाइप करना है ADB devices, जिससे कि आप जैसे कनेक्ट करोगे आपको वहां पर Realme C2 connect हो जाएगा, यानी कि आपको वहां पर कोड देखने को मिलेगा और आपके मोबाइल फ़ोन में एक पॉपअप आएगा, आपको वहां पर ओके पे ऊपर टिक कर देना है। जैसे आप लोग ओके के ओके के ऊपर क्लिक करोगे उसके बाद आपको पीसी के ऊपर अपने डिवाइस की जो लिस्ट है वो निकल कर के आ जाएगी, कौन कौन से डिवाइसेस आपके पीसी के साथ कनेक्ट है, आपको एक कोड अपने डिवाइस का देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको क्लिक करना है ADB reboot bootloader, आपको ये टाइप करना है और एंटर कर देना है। आपका mobile phone fast boot mode में चला जाएगा और जैसे ही आपका mobile phone fast boot mode में चला जाएगा आपको एक और कमांड प्रमोट लिखना है, फास्टबूट फ्लैशिंग अनलॉक। ये लिखने के बाद फ्रेंड्स आपको मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर एक पॉपअप आएगा। यहाँ पर आपकी टच काम नहीं करेगी, आपको वॉल्यूम बटन्स और पावर बटन से ही प्रेस करके इसको ओके करना है। और वॉल्यूम बटन से आप लोग ऊपर और नीचे कर सकते हो। तो आपको आपका बूटलोडर अनलॉक के ऊपर क्लिक करना है, यानी कि जो ब्लू कलर की लाइन आएगी उसको टिक करके पावर के बटन को दबा देना है। इसके बाद आपका डिवाइसेस पावर ऑफ होगा, Realme C2 पूरा का पूरा रीसेट होगा और आपके डिवाइस का बूटलोडर अनलॉक हो जाएगा। और इसके बाद आप लोग अपने डिवाइस में कोई भी custom recovery, custom ROM use कर सकते हो। सो ये स्टेप्स Realme C2 के लिए हैं। अगर आप किसी और डिवाइसेस करना, करना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट करके बता देना, नेक्स्ट वीडियो वो भी आने वाली है।